नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, आज हम करेंगे कक्षा नौवीं, पाठ तीन, उपभोक्तावाद की संस्कृति के बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर। बहुविकल्पीय होता है MCQ मीन ऑप्शन के साथ। तो 20 क्वेश्चन मैंने बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट आपके चैप्टर से लिए हैं। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, एक एक को ध्यान से सुन लेना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक तो ज़रूर कर देना। पहला क्वेश्चन, आधुनिक बाजार किन सामग्रियों से भरा पड़ा है? मीन जो आजकल का मॉडर्न मार्केट है वह कौन कौन सी वस्तुओं से भरा पड़ा है, सामग्रियों से भरा पड़ा है। सामग्री होता है थिंग्स। तो ऑप्शन आपके सामने है। आपको मेरे आंसर देने से पहले अपने आंसर लिख कर रखने हैं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपके कितने प्रश्न ठीक हुए। मैंने इस पाठ का पहले वीडियो बनाया है, उसमें सारांश भी डाला है। सारांश पढ़कर भी आप इनके इजी से प्रश्न दे सक, उत्तर दे सकते हो और जो अभ्यास पुस्तिका में प्रश्न उत्तर हैं वह भी इसमें दिए गए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो आपने ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। ए सौंदर्य, बी खर्चीली, सी विलासतापूर्ण या डी सस्ती। तो आधुनिक बाजार जो हैं छात्रों विलासतापूर्ण सामग्रियों से भरे पड़े हैं। विलासता होता है जो हमारे जैसे सौंदर्य के सामान मिलता है या खाने पीने की वस्तुएं मिलती हैं या फिर और कई पहनने की और कई प्रकार की वस्तुओं को विलासतापूर्ण, जिससे हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो पूरी होती हैं, उनसे क्या है बाजार भरा पड़ा है, तो उसको बोलते हैं विलासतापूर्ण। हमारी नई संस्कृति कैसी है? अब हमारी नई संस्कृति कैसी है? ऑप्शन आपके सामने है। आध्यात्मिक संस्कृति है हमारी, या अनुकरण की संस्कृति है, या पारिवारिक संस्कृति, या वैचारिक संस्कृति है। तो छात्रों, हमारी जो नई संस्कृति है वह अध्यात्म पर भी नहीं आधारित है। अध्यात्म मीन मेडिटेशन, या सारे लोग जो हैं वो मेडिटेशन नहीं करते हैं। अनुकरण की संस्कृति मीन किसी को देखकर हम भी वैसा ही करने शुरू हो जाते हैं। पारिवारिक मीन फैमिली संस्कृति, या वैचारिक मीन विचारों से भरी हुई संस्कृति।
तो आपने आई गैस लगा लिया होगा। तो हमारी जो नई संस्कृति है छात्रों, अनुकरण की संस्कृति आधारित है। अनुकरण मीन जो हम देखते हैं वैसा ही हम भी करने की कोशिश करते हैं। अनुकरण करना मीन देखकर सीखने की प्रवृत्ति या संस्कृति है हमारे में। हम किसके उपनिवेश बन गए हैं? अब उपनिवेश जो होता है वह मार्केट, शेयर मार्केट में यूज़ होने वाला शब्द है, है ना। तो हम किसके उपनिवेश बन गए हैं? तुलना तो काफ़ी की गई है, आपके सामने है। अमेरिका के या यूरोप के, विज्ञापन कंपनी के या पाश्चात्य संस्कृति के। तो हम किसके उपनिवेश बन गए हैं? उपनिवेश मीन किसके अधीन हो गए हैं हम? आ, अमेरिका के, यूरोप के या विज्ञापन कंपनी के या पाश्चात्य संस्कृति के। तो छात्रों, यहाँ पर सही ऑप्शन है डी, पाश्चात्य संस्कृति के उपनिवेश बन गए हैं। हम उसका अनुकरण कर रहे हैं। पाश्चात्य संस्कृति मीन अंग्रेजों वाली, मीन वो कल्चर हम अपना रहे हैं और अपना गंवा रहे हैं। इंडियन नई जीवन शैली की विशेषता क्या है? अब जो हमारी नई जीवन शैली है उसकी विशेषता बतानी है, उसकी एक खासियत बतानी है आपको कि कैसी है हमारी जीवन शैली, नई जीवन शैली। उपभोक्तावाद, समानता, आध्यात्मिकता या इनमें से कोई नहीं। तो छात्रों, यहाँ पर नई जीवन शैली जो है हमारी उपभोक्तावाद पर आधारित है, क्योंकि पर, हमारे पाठ का नाम भी उपभोक्तावाद की संस्कृति ही है। तो नई जीवन शैली, न्यू जनरेशन जो है उसकी क्या विशेषता है? उपभोक्तावाद। वो उपभोग कर रही है सारी वस्तुओं का, उनको ग्रहण कर रही है, उसको खरीद रही है, ला रही है। घर में साज सजावट का सामान भी ढेरों पड़ा है, है ना। तो हमें तो सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान इतना थोड़ा बहुत चाहिए, परंतु जो आज की जी नई जी जीवन शैली है वह एक दौड़ में शामिल है, रेस में शामिल है। ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। अच्छा, लोग विज्ञापनों से प्रेरित होकर उत्पाद खरीदने को तैयार हो जाते हैं। जैसे टीवी पर वो एडवर्टाइजमेंट देखते हैं और उनकी निगाह किस बात पर ध्यान नहीं दे पा रही। लोगों की जो निगाहें हैं वह किस किस बात की तरफ निगाह जो नज़रें हैं वो क्यों नहीं ध्यान ध्यान दे पा रहे। वह सिर्फ विज्ञापनों से प्रेरित होकर ही सामान को अपने घर ला रहे हैं। विज्ञापनों की सच्चाई पर उत्पादों की गुणवत्ता पर, उत्पादों के अधिक मूल्यों पर, कंपनियों की विश्वसनीयता पर। उनकी निगाह किस बात पर नहीं, ध्यान नहीं दे पाती? उनकी जो लोगों की जो हम जैसे लोगों की जो निगाहें हैं वह उत्पादों की गुणवत्ता पर ध्यान नहीं दे पा रही है। ठीक है, जो उत्पाद हैं, प्रोडक्ट हैं, उनके जो मेरिट और डिमेरिट उन पर ध्यान नहीं दे पा रही है कि उसके अगर मेरिट है तो डिमेरिट भी हो सकते हैं, परंतु नहीं, वो एडवर्टाइजमेंट देखकर लेकर आ जाता है घर में। स्वस्थ नहीं, गांधी जी ने किन के लिए दरवाजे खिड़कियाँ खुली रखने की बात कही थी? अब गांधी जी ने किसके लिए दरवाजे खिड़कियाँ खुली रखने की बात की गई थी? ऑप्शन ए, स्वस्थ सांस्कृतिक प्रभावों के लिए, लघु उद्योगों के लिए, विदेशी उपनिवेश के लिए, या इनमें से कोई नहीं। Mean none of the these, none of these mean इन तीनों ऑप्शन में से कोई ऑप्शन नहीं है, चौथे का ये मतलब है। और विदेशी मीन आप जानते ही हैं, बाहर फॉरेन कंट्री में निवेश करना। लघु मीन जो लघु उद्योग, शॉर्ट इंडस्ट्रीज़, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़। तो स्वस्थ सांस्कृतिक प्रभावों के लिए किसके लिए महात्मा गांधी जी ने खिड़कियाँ खुली रखने की बात कही थी? स्वस्थ सांस्कृतिक प्रभावों के लिए। किसके लिए? स्वस्थ, एक तंदुरुस्त सांस्कृतिक प्रभाव होने चाहिए, इफेक्ट होने चाहिए। कौन सी संस्कृति के तत्व भारत में पहले से थे, जो जो तत्व अब भी हैं और पहले भी थे, कौन सी संस्कृति थी? पाश्चात्य, पूर्वी, पौराणिक या सामंती? तो छात्रों पाश्चात्य मीन पाश्चात्य पहले वाली, जब पूर्वी, पूर्व भी पहले ही होता है, पौराणिक मीन पुरानी। तो सामंती जो थी संस्कृति के तत्व जो थे वह भारत में पहले से ही थे। सामंती संस्कृति के, कौन सी संस्कृति के? सामंती संस्कृति के तत्व जो थे वह भारत में पहले से ही थे। लेखक के अनुसार किसका वर्चस्व स्थापित हो रहा है? मीन किसका किसका बोलबाला है? वर्चस्व मीन किसका अधिकता है यहाँ पर स्थापित, क्या क्या स्थापित हो रहा है? मीन क्या यहाँ पर लागू हो रहा है? धन का वर्चस्व स्थापित हो रहा है, नई जीवन शैली का हो रहा है, या नई शक्ति का, या इनमें से कोई नहीं? तो अब बताइए, सोचिए जरा, पाठ में से पढ़िए एक बार फिर से, और पाठों में से ही ये प्रश्न निकाले हैं। तो लेखक के अनुसार छात्रों, नई जीवन शैली का वर्चस्व स्थापित हो रहा है, नई जीवन शैली का अनुकरण हो रहा है। मीन नई जीवन शैली जो है वही अपना प्लेस बना रही है। नए तरीके रहने रहने खाने पीने के मीन पुराने लुप्त होते जा रहे हैं। हमारी जो इंडियन संस्कृति है वो खो लुप्त होती जा रही है, मीन उसका स्थान कम होती जा रही है। और जो पुरुष किस दौड़ में शामिल हो गए हैं, पुरुष जो हैं वह किस दौड़ में शामिल हो गए हैं, कौन सी ऐसी दौड़ है जिसमें पुरुष शामिल हो गए हैं? तो ऑप्शन है पैसे कमाने में, सौंदर्य प्रसाधन उपयोग करने में, या वर्चस्व स्थापित करने में, या नाचने गाने में। तो जो जेंटलमैन हैं तो कौन सी रेस में शामिल हो गए हैं? पैसे कमाने में, सौंदर्य प्रसाधन प्रयोग करने में, या वर्चस्व तो वर्चस्व स्थापित करने में, या नाचने गाने में। ये तो है ही, बट पाठ में बताया गया है कि पुरुष जो हैं वह सौंदर्य प्रसाधन उपयोग करने में की दौड़ में शामिल हो गए हैं, कि वो सौंदर्य के साधनों को अप, बस अपना रहे हैं। ये प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट, उसी के साधनों को अपना अपना कर अपना जीवन खराब भी कर रहे हैं और अच्छा भी बन जाता है कईयों से। तो उपभोक्ता संस्कृति का हमारे सामाजिक मूल्यों पर क्या प्रभाव पड़ा है? जो उपभोक्ता संस्कृति है उसका हमारे सामाजिक मूल्यों पर क्या प्रभाव पड़ा? तो परंपराओं का निर्वाह हुआ, परंपराओं का लोप हो गया। लोप होता है खत्म हो जाना, निर्वाह होता है कि पालन पोषण या निर्वाह करते हैं ना हम, वो इकट्ठी हो रही हैं, या परंपराओं का अवमूल्यन हुआ है, या फिर हम उन्हीं परंपराओं पर चल रहे हैं, तो क्या हो रहा है? तो छात्रों, यहाँ पर उपभोक्ता संस्कृति का हमारे सामाजिक मूल्यों पर परंपराओं का अवमूल्यन हो रहा है। जो हमारी पहले की परंपराएँ थी वह सारी खत्म, उनका मूल्य जो है खत्म होता जा रहा है। आधुनिक समाज में सामान्य लोग किसे ललचाई निगाहों से देखते हैं? ललचाई मीन लालच भरी, मीन लालच करना किसी चीज़ का, कि ये भी मेरे पास हो, ये भी, उसकी नज़रें, निगाहें होती हैं नज़रें। तो आधुनिक समाज में कि, किसे किसे ललचाई नज़रों से देखते हैं? विशिष्ट जनों को, विशिष्ट मीन एक डिफरेंट पीपल्स, अमीर जादों को, या प्रतिष्ठित लोगों को, या फिर इनमें से कोई नहीं। प्रतिष्ठित होता है रिस्पेक्टेड पीपल, अमीर जादो मीन रईस मैन, और विशिष्ट तो बता ही दिया। मीन अब आधुनिक समाज में सामान्य लोग जो प्रतिष्ठित लोगों को ललचाई नज़रों से देख रहे हैं। जो प्रतिष्ठित लोग हैं, नेता हैं, मंत्री हैं, अभिनेता हैं, उनकी तरफ़ देख रहे हैं कि ये कुछ अच्छा कार्य करेंगे हमारे लिए। लोगों का जीवन ऐसा हो गया है, उनकी तरफ़ देखते रहते हैं। संभ्रांत महिलाओं से लेखक का क्या तात्पर्य है? संभ्रांत, कुछ भ्रांतियाँ फैलाने वाली महिलाएँ, मीन संभ्रांत, कुछ भ्रांतियाँ मीन फैलाती हैं, जैसे झूठ, फरेब या कुछ ऐसी किंवदंतियाँ कह लो आप। संभ्रांत उसी को कहा गया है। किसको कहा गया है? सुंदर महिलाओं को कहा गया है, उच्च कुल की महिलाओं को कहा गया है, या भ्रम में डालने वाली महिलाएँ, इनमें से कोई नहीं। तो छात्रों, यहाँ पर संभ्रांत महिलाओं से मतलब है कि उच्च कुल की महिलाएँ, उच्च कुल की महिलाएँ भी हो सकती हैं। कहीं पाठ में हमारे उच्च कुल की महिलाओं के लिए संभ्रांत शब्द का प्रयोग हुआ है। वैसे तो दलित संभ्रांत महिलाएँ भी होती हैं या दूसरी भी संभ्रांत महिलाएँ भी होती हैं, परंतु यहाँ पर जो आपका पाठ है उसमें उच्च कुल की महिलाओं के लिए संभ्रांत शब्द का प्रयोग हुआ है। समाज में किन के बीच की दूरी बढ़ रही है? किसके बीच की दूरी बढ़ रही है समाज में? ऑप्शन आपके सामने है, परिवार के बीच, वर्गों के बीच या लोगों के बीच या पाश्चात्य संस्कृति के बीच। तो समाज में जो है वर्गों के बीच की दूरी जो है छात्रों बढ़ रही है। वर्ग मीन जाति पाति है ना, में डिवाइड हो, डिवाइड किया जा रहा है, धर्मों में डिवाइड डिवाइड किया जा रहा है लोगों को, और फिर लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो वर्गों के बीच दूरी बढ़ रही है। लोग खाने पीने और भोग करने को क्या मानने लगे हैं? लोग खाने पीने और भोग करने को क्या मानने लगे हैं? सुख, समानता, आध्यात्मिकता या अशांति। तो छात्रों यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। लोग खाने पीने और भोग करने को सुख मानने लगे हैं। लोगों को लगता है कि ये जो अगर हमारे पास वस्तुएँ होंगी तो हम बहुत सुखी जीवन जिएंगे, परंतु ऐसा नहीं है। दिखावे की संस्कृति किस प्रकार के नकारात्मक पक्षों को बढ़ा बढ़ावा देती है? दिखावे की जो संस्कृति है वो कैसी नेगेटिविटी फैला रही है?
कैसे नेगेटिविटी नेगेटिव विचारों को उभार रही है वो मीन पक्ष विपक्ष में। विभिन्न तरह की विषमताएँ तथा सामाजिक अशांति, जीवन के प्रति निराशावादी सोच, धार्मिक कला और एक दूसरे के प्रति मनमुटाव या फिर सामाजिक समानता तथा अलगाव। यहाँ पर अलगाव होता है दूर, किसी को दूर से दूर कर देना। सामाजिकता, समानता मीन पास, समानताएँ मीन एक जैसा। धार्मिक कलह, धर्मों की कलह मीन रिलीजन का जो है वह है, लड़ाइयाँ हैं, एक दूसरे के प्रति मन मुटाव है, जीवन के प्रति निराशावादी सोच है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। विभिन्न तरह की जो विषमताएँ हैं तथा सामाजिक अशांति जो होती है ना, वही जो है नकारात्मकता को बढ़ावा दे रही है। विभिन्न प्रकार की जो विषमताएँ हैं, मीन समस्याएँ हैं, जो समा, समाज में जो है अशांति का अनुभव प्रदान कर रही हैं। हमारी सामाजिक नींव को किस संस्कृति से खतरा है? कौन सी संस्कृति से खतरा है हमारी सामाजिक नींव को छात्रों? सामाजिक संस्कृति, समाजवादी संस्कृति, सामंतवादी संस्कृति से खतरा है या उपभोक्तावादी संस्कृति से, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो हमारे तो पाठ का ही नाम उपभोक्तावादी संस्कृति है। कुछ प्रश्न तो आप ऐसे भी गेस करके लगा सकते हैं जब संस्कृति के बारे में पूछा जाए तो। तो कौन सी उपभोक्तावाद की संस्कृति से खतरा है? मीन उपभोग कर रहे हैं हम वस्तुओं का, सारे लोग इसी में, इसी इसी में लगे हुए हैं उपभोग करने में, उपभोक्तावादी संस्कृति को अपना रहे हैं। मनुष्यों का लक्ष्य क्या होना चाहिए? अब आप नई पीढ़ी हो, आप ही बताइए कि मनुष्यों का जो लक्ष्य है वह क्या होना चाहिए, क्या उद्देश्य होना चाहिए अपने जीवन का? धन प्राप्ति, संपूर्ण विकास, सुख प्राप्ति या दुख का निवारण। दुख निवारण में दुखों को दूर करना, सुख पाना, या फिर संपूर्ण विकास चाहिए आप लोगों को, या धन प्राप्ति। तो मनुष्यों का जो लक्ष्य होना चाहिए ना, आज की जो एजुकेशन है वह है संपूर्ण विकास पर आधारित है, ऑलराउंडर डेवलपमेंट है ना। तो यहाँ पर मनुष्यों का जो लक्ष्य है वह संपूर्ण विकास को होना चाहिए। जीवन सार न, जीवन स्तर का बढ़ता अंतर किसे जन्म दे रहा है? जो हमारा जीवन है, हमारा लाइफ स्टाइल है, वह किस प्रकार का डिफरेंस पैदा कर, पैदा कर रहा है, किस शत्रुता को, नई जीवन शैली को, नई शक्ति को, या फिर अशांति और आक्रोश को। ये पिछले प्रश्न से ही मिलता जुलता प्रश्न है। जीवन स्तर का बढ़ता अंतर जो है वह अशांति और आक्रोश को जन्म दे रहा है। चारों तरफ से लोग लड़ाई झगड़ा करते हैं, इतना गुस्सा भरा है लोगों में, आक्रोश भरा है और शांति नहीं है, अशांति है। छात्रों, लेखक के अनुसार प्रदर्शनपूर्ण शैली सबसे किस वर्ग के द्वारा अपनाया गया है? जो प्रदर्शनपूर्ण शैली है वो सबसे अधिक, सबसे पहले किस वर्ग के द्वारा अपनाया गया था, अपनाई गई थी? मध्यम वर्ग के द्वारा। जो प्रदर्शन करने की मीन दिखावा करने की जो शैली है वो किसके द्वारा अपनाई गई थी? मध्यम वर्ग के द्वारा, संपन्न वर्ग के द्वारा या निम्न वर्ग के द्वारा, उपेक्षित वर्ग के द्वारा? तो छात्रों, यहाँ पर सही आंसर है संपन्न वर्ग के द्वारा ये जो पूर्ण प्रदर्शन पूर्ण शैली थी अपनाई गई थी। दिखावे की संस्कृति के कारण क्या हानि होती है? अगर हम दिखावा ही करते रहें और उस संस्कृति के कारण क्या लॉस हो सकता है, हाँ, क्या हानि हो सकती है? सामाजिक अशांति चारों तरफ हो सकती है या निर्धनता हो सकती है, भी सारी गरीबी, गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं या अपराध बढ़ते जा रहे हैं या फिर सॉरी ये तो नहीं, कारण कोई और कारण भी हो सकता है। तो क्या बढ़ता जा रहा है यहाँ पर दिखावे की संस्कृति के कारण सामाजिक अशांति जो है वह बढ़ती जा रही है छात्रों। और ये थे हमारे बीस प्रश्न। आपको ये मेरा प्रयास कैसा लगा, वीडियो को लाइक कर ज़रूर कर देना, क्योंकि एक लाइक से मोटिवेशन मिलता है।